गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज के पेपर का जो हम डिस्कस कराएँगे उसमें history और संविधान, history और संविधान को डिस्कस कराया जाएगा। history और कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन को डिस्कस कराए जाएँगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, समय न बर्बाद किया जाए। पहला क्वेश्चन, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। चलिए पहले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। पहले क्वेश्चन पे एंशिएंट history का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये कह रहा है कि तांबावती के नाम से प्रसिद्ध है, famous by the name of Tambavati. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंशिएंट history का है, तांबावती के नाम से प्रसिद्ध। पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, history और polity के दोनों क्वेश्चन डिस्कस कराऊँगा। 46 क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, कह रहा है कि एंशिएंट history का तांबावती के नाम से प्रसिद्ध, तांबावती के नाम से क्या प्रसिद्ध है? आहार संस्कृत। तांबावती के नाम से क्या प्रसिद्ध है? आहार संस्कृत। सभी लोगों को गुड इवनिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। आधुनिक देवनागरी लिपि, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप क्या है? आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप, ancient from the Devanagari script. आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप, इसको सही करो। आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप, सबसे आसान क्वेश्चन, इसलिए आप देखिएगा ro के एग्जाम में कुछ बहुत क्वेश्चन आसान आएँगे जो कल डिस्कस कराए गए, आज कराए गए, इसमें से बहुत से क्वेश्चन आपको मिलने की प्रोबेबिलिटी रहेगी। आधुनिक देवनागरी लिपि क्या होगा? ब्राह्मी। क्या होगा? ब्राह्मी। ध्यान रखिए, आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप क्या होगा? ब्राह्मी लिपि। तीसरे क्वेश्चन पे आइए, वैदिक काल से क्वेश्चन है, ध्यान रखिए, वैदिक काल से क्वेश्चन। गो अपहरण के प्रसंग में ऋग्वेद प्रमुख रूप से नाम आता है। गौओं को अपहरण के रूप में ऋग्वेद में किसका नाम आता है? चल रहा है क्या? गो अपहरण के रूप में किसमें? ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? 10 मंडल। आप लोग ये भी ध्यान रखिएगा, दसों मंडल जिन जिन लोगों ने लिखा है जरूर याद रखिएगा। तीसरा विश्वामित्र, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अब ध्यान दीजिए, गो अपहरण के प्रसंग में ऋग्वेद में प्रमुख रूप से नाम किसका आता है?
गो अपहरण के रूप में किसका आता है? प्रणियों का नाम आता। किसका आता है? प्रणियों का नाम आता। और ध्यान रखिएगा, ऋग्वेद के सबसे फेमस देवता कौन थे? इंद्र। इन्हें क्या कहा गया? पुरंदर कहा गया। इन्हें क्या कहा गया है? पुरंदर भी कहा गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? दस मंडल। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। ये क्वेश्चन को सुमेलित करना जरूर एग्जाम में आएगा। यदि सुमेलित करने को नहीं आया तो इसमें से किसी के लेखक का नाम भी पूछ सकता है। ध्यान दीजिए, सूची एक और सूची दो को सुमेलित करिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है। ध्यान दीजिए, पहला क्या करा? तिरुकदल, ये कौन है? तिरुवल। ठीक है, शिल्पादिक्रम इलंगो आडिगल, ये क्वेश्चन अलग से दिया सकता है कि शिल्पादिक्रम के लेखक कौन है, तो क्या लगाएंगे? इलांगो अडिगल। मणिमेखले सत्तनार, तो लोकप्रियम व्याकरण ग्रंथ है, तो लोकप्रिय कौन सी ग्रंथ है? व्याकरण की ग्रंथ है। किसकी है? व्याकरण की। कभी कभी ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो लोकप्रिय किसकी ग्रंथ है, तो आप जवाब क्या देंगे? व्याकरण की। क्या देंगे? व्याकरण। अब जरा इसको आप मिला लीजिए, ए का फोर, <clears throat> इसमें ए का फोर में पहला ऑप्शनल ही मिल जा रहा है। ध्यान दीजिए एक बार फिर से, शिल्पादिक्रम अलग से क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, शिल्पादिक्रम का लेखक कौन है, ठीक है, मणिमेखले का लेखक कौन अलग से, और तोलापियम किसकी ग्रंथ की है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन मौर्य वंश से है। पौतवा अध्यक्ष का कार्य किसका था? पौतवा अध्यक्ष का कार्य किसका था? किससे है? मौर्य वंश से संबंधित क्वेश्चन है। इसलिए aro के जो पेपर हम लोग डिस्कस करा रहे हैं, जो आप लोगों के उल्टी गिनती शुरू हो गई है पेपर करा रहे हैं, उसमें एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न तीनों को क्वेश्चन रखे गए हैं। क्या कह रहा है कि पौतवाध्यक्ष, पौतवाध्यक्ष किसका होता है? माप तौल का। किसका होता है? माप तौल का। कई लोगों का आंसर एकदम सही, अमित साई। किसका होता है पौतवाध्यक्ष? पौतवाध्यक्ष का कार्य किसका है? किस चीज का निरीक्षण करता है? माप तौल का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब ध्यान दीजिए, विलेज इज रिलेटेड टू, यहां पर कह रहा है कि अग्रहार ग्राम, अग्रहार ग्राम से क्या तात्पर्य, ये ध्यान दीजिए, अग्रहार ग्राम से ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। अग्रहार ग्राम से बताइए, अग्रहार ग्राम से क्या तात्पर्य है? ब्राह्मणों को दान में दिए गए ग्राम, मंदिर को दान में दिए गए ग्राम, ऐसे ग्राम जिसमें केवल ब्राह्मण निवास करते हैं, ऐसे ग्राम जहां किसान भूमि कर सीधे राजा को देते हैं, अग्रहार ग्राम।
ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? सी। ऐसे ग्राम जिसमें केवल ब्राह्मणों को निवास करने के लिए, उसे क्या बोला गया? अग्रहार ग्राम। क्या कहा गया उसको? अग्रहार ग्राम। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, समय न बर्बाद करें आपको। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? एक चीज ध्यान रखिएगा, शाहजहां के पुत्रों के बीच में उत्तराधिकार का जो युद्ध हुआ था उसको जरूर आप लोग नोट कर लीजिएगा कहीं पे, उससे संबंधित एक क्वेश्चन आएगा। शाहजहां के पुत्रों के बीच में उत्तराधिकार का जो युद्ध हुआ था उससे संबंधित क्वेश्चन जरूर आएंगे, उसको सुमेलित करने के लिए भी आएगा। अब ध्यान दीजिए, कह रहा है कि इसमें कौन सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है? बहादुरगढ़ का युद्ध 24 फरवरी सोलह सौ अट्ठावन सुमेलित है। धर्मट का युद्ध 15 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन सुमेलित है। सामूगढ़ का युद्ध 29 मई सोलह सौ अट्ठावन सुमेलित है। ये खजवा का युद्ध, खजवा का युद्ध दिसंबर में नहीं हुआ था, जनवरी में हुआ। कब हुआ? जनवरी में हुआ। खजवा का युद्ध कब होता है? जनवरी में होता है। ठीक है, किसके बीच में? औरंगजेब और शाह शुजा के बीच में। शाहजहां के कितने पुत्र थे? चार, ये ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ा कौन था? दारा शिकोह। सबसे बड़ा कौन था? दारा शिकोह। इस दारा शिकोह को शाहजहां ने, इस दारा शिकोह को लघु अकबर कहा जाता था। अगर एग्जाम में आए लघु अकबर किसे कहा गया तो दारा शिकोह का। और सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा कौन था? दारा शिकोह। इसने उपनिषदों का फारसी में भी अनुवाद किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस राज्य में मंदिरों में देवी देवताओं के अलावा राजा और रानी की प्रतिमाएं भी प्रतिष्ठित करने का चलन था? बताइए कौन सा ऐसा का, कौन सा ऐसा मंदिर है जहां पर देवी देवताओं के साथ साथ राजा की भी प्रतिमा लगती थी? देवी देवताओं के साथ साथ राजा की प्रतिमा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोग देखिए। क्या कह रहा कि किस राज्य में मंदिरों में देवी देवताओं के अलावा, सुषमा मौर्य ठीक है, चलिए बताइए किस राज्य में मंदिरों में देवी देवताओं के अलावा राजा और रानी की प्रतिमाएं भी, ये ध्यान रखिए मंदिरों में देवी देवताओं के साथ साथ राजा और रानी की भी प्रतिमाएं लगती थी। किस समय के शासक लगाते थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। निशा वर्मा गुड इवनिंग, बताइए। साक्षी यादव कहां पे होगा? चोल। ये ध्यान रखिए, चोलों के समय मंदिर बनते थे, उसमें देवी देवता होते थे, राजा और रानी के भी मूर्ति लगाई जाती थी। बहुत इंपॉर्टेंट, किसके समय? चोलों के समय। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यह बहुत आसान क्वेश्चन, आसान भी है, थोड़ा टिपिकल भी है। कौन सुमेलित नहीं है? रामानुजाचार्य श्री संप्रदाय सही है, निम्बार्क सनक संप्रदाय सही है, स्वामी हरिदास ये सुमेलित नहीं है, स्वामी हरिदास ये सुमेलित नहीं है। ये किससे संबंधित थे? सखी संप्रदाय से। किससे संबंधित थे? सखी संप्रदाय से। ये इसका आंसर क्या होगा? सी। इसका आंसर क्या होगा? सी। ध्यान रखिए, स्वामी हरिदास किससे संबंधित थे? सखी संप्रदाय से, और तीनों सही सुमेलित है। आंसर क्या होगा इसका? सी। स्वामी वाला गलत दिया गया, ठीक है, कई लोगों का आंसर एकदम सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? ये ध्यान दीजिए, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, ये बताइए आप। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ध्यान दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट। ये सुमेलित है द्वैता माधवाचार्य, शुद्ध द्वैता वल्लभाचार्य भी, विशिष्ट द्वैता रामानुजाचार्य भी, यही सुमेलित नहीं है। ये किससे संबंधित है? निम्बकाचार्य से। निम्बकाचार्य से किससे संबंधित है? निम्बकाचार्य से। मनोज कुमार डी किस्मत एकदम सही सभी। प्रदीप प्रजापति डी कौन थे? भेदाभाव निम्बकाचार्य से। किससे संबंधित थे? निम्बार्क संप्रदाय से। किससे? निम्बार्क संप्रदाय से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। मजम उल बहरीन, मजम उल बहरीन किसकी रचना है? बहुत इंपॉर्टेंट, मजम उल बहरीन, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकता है। जितने क्वेश्चन बनाए गए हम लोगों ने रात में बैठ के पूरे क्वेश्चन बनाते हैं, जो आप लोगों के सामने लाने की प्रोबेबिलिटी होती है कि ज्यादा से ज्यादा एग्जाम में फंसे और आपका रिवीजन हो जाए। बताइए मजमुल बहरीन, सबसे आसान क्वेश्चन, मजमुल बहरीन किसकी रचना है? जवाब तुरंत भेजिए। मजमुल बहरीन, मजमुल बहरीन, मजमुल बहरीन दारा शिकोह, मजमुल बहरीन दारा शिकोह, इसको क्या बोला गया? लघु अकबर। दारा शिकोह को क्या बोला गया? लघु अकबर। ये ध्यान रखिएगा। अगला को एक क्वेश्चन और आता है, कौन सा मुगल था जिसने पुराणों का अध्ययन किया? अलबरूनी लगा दीजिएगा। कौन? ये भी आ सकता अलबरूनी, पुराणों का अध्ययन करने वाला मुस्लिम अलबरूनी। मजमुल बहरीन कौन होगा? दारा शिकोह। किसको कहा गया? लघु अकबर। दारा शिकोह क्या, क्या बोला गया? लघु अकबर। ठीक है, ध्यान रखिए, दारा शिकोह जिसने बावन उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया, जिसे नाम दिया सिर ए अकबर। क्या नाम दिया? सिर ए अकबर। अगले एग्जाम में हो सकता है ये दे दे कि सिर ए अकबर का लेखक कौन था? दारा शिकोह। सिर ए अकबर का लेखक कौन था? दारा शिकोह। ये ध्यान रखिएगा, इसको भी पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं एक बारहवें क्वेश्चन पर।
किसने सिंध विलय को अफगान तूफान की पूंछ बताया? Who called merger of the Sindh as the tail of Afghan storm? बताइए, बहुत आसान क्वेश्चन, लेकिन आ सकता प्रोबेबिलिटी ज्यादा। किसने सिंध विलय को, किस अंग्रेज ने सिंधु विलय को, जिससे अंग्रेजों ने अपने क्षेत्र में मिलाते हैं सिंध को, किसने ये कहा कि अफगान तूफान की पूंछ है सिंध विलय को? चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए। ध्यान रखिए सिंध विलय के बारे में, सिंध विलय के बारे में तुरंत जवाब भेजिए। सिंध विलय के बारे में दिव्या तिवारी, अनुराग, पूनम, बताइए सिंध विलय के बारे में किसने कहा अफगान तूफान की पूंछ? बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार आता है। किसने कहा? चार्ल्स नेपियर ने कहा। किसने कहा? चार्ल्स नेपियर ने। क्या बोला? सिंधु विलय अफगान तूफान की पूंछ के समान है। किसने कहा? चार्ल्स नेपियर ने कहा। किसने? चार्ल्स नेपियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सा युग सुमेलित नहीं है? इसको आपको सुमेलित करना, कौन सा सुमेलित नहीं ये ढूंढना, इसमें से गलत कौन है। ध्यान दीजिए। एनिहिलेशन कास्ट 1936 अंबेडकर सही है। The life of Mahatma Gandhi Louis Fischer, ध्यान रखिएगा महात्मा गांधी के जीवनी किसने लिखा? लुई फिशर, लुई फिशर लिखे हुए हैं, ठीक है। The spring of the tiger Hutto सही है, ये सुमेलित नहीं। कौन? An introduction to the dream land, ये फ्रैंक मोरिस का नहीं है, ये भगत सिंह का। किसका है? भगत सिंह का, ये ध्यान रखिएगा। ये किसका है? भगत सिंह का। गलत न करने पाइए आप लोग। किसका है? भगत सिंह का। इसमें सुमेलित कौन नहीं है? डी आंसर। इसमें कौन सुमेलित नहीं है? डी, एकदम सही। सीनू पतनवार। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और अंत में दिए गए कूट का सही उत्तर का चयन कीजिए। क्या कह रहा है कि स्वतंत्र भारत में ब्रिटेन की प्रभुता बनी रही? नहीं बनी रही। पहला एक क्या हुआ? कथन क्या हो गया? गलत हो गया। कथन क्या है? गलत। क्या कह रहा? स्वतंत्र भारत में, स्वतंत्र भारत में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ब्रिटेन की प्रभुता बनी नहीं। स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल की नियुक्ति ब्रिटेन के प्रथम शासक ने की थी, सही है। इसका उत्तर क्या होगा? डी ए गलत है, आर सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। भारतीय संविधान का गठन किया गया, इसको बताइए। सबसे आसान क्वेश्चन, ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे आसान। Indian constitution assembly was formed by, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। भारतीय संविधान सभा का गठन बताइए, इस क्वेश्चन का जवाब भेजिए। भारतीय संविधान सभा का गठन, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया। भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया। तुरंत बताइए, भारतीय संविधान सभा का गठन। चलिए एकदम सही, सभी लोगों के आंसर कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत भारतीय संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के तहत किया गया। ध्यान रखिएगा, इसी कैबिनेट मिशन में कहा गया 10 लाख की आबादी पर, 10 लाख की आबादी पर, 10 लाख की आबादी पर एक व्यक्ति को चुना गया। 10 लाख की आबादी पर एक व्यक्ति को। ठीक है, चैनल को लाइक करिए बेटा, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। ये क्वेश्चन देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन का सुमेलित करना, सूची एक और दो। आप लोगों के पास थोड़ा समय मैं देता हूं, तुरंत हमको आंसर भेजिए। सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है कॉन्स्टिट्यूशन का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकता है। इसको आपको सुमेलित करना है, इसको आपको मिलाना है, सूची एक को सूची दो से। मैं चाहता हूं कि आप लोग जवाब भेजिए। वर्षा राई, ब्रजेश तिवारी, गुड इवनिंग बेटा, पूनम गुप्ता, ठीक बेटा, साइड में हो गए। तुरंत बताइए, सूची एक और सूची दो को सुमेलित करिए। सूची एक, सूची दो को, सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है। तुरंत जवाब भेजिए, सुमेलित करना है। सुषमा मौर्य बताइए भाई, आर्टिकल 54 भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित, आर्टिकल 75 प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद, आर्टिकल 155 राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, आर्टिकल 164 राज्य के मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति। इसका आंसर क्या होगा? ए। जितने लोगों ने ए आंसर भेजा एकदम सही, ए आंसर भेजने वाले सभी लोगों का जवाब सही। अगले क्वेश्चन पे आइए, भारत का प्रधानमंत्री, यहां पे दिया डॉट डॉट डॉट, क्या होता? निर्वाचित, चयनित, नियुक्त, मनोनीत, इलेक्टेड, सेलेक्टेड, अपॉइंट, नॉमिनेटेड। ये जवाब लिख के भेजिए, इसको भेजिए। भारत का प्रधानमंत्री, भारत का प्रधानमंत्री का चुनाव होता है, भारत का प्रधानमंत्री, भारत का प्रधानमंत्री क्या होगा इसका? नियुक्त करता है। कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति। लोकसभा में ज्यादा सीट लाने वाले पार्टी का जो नेता होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है? बताइए इसमें से चारों में से कौन सा एक व्यय है जो संचित निधि से नहीं दिया जाता? कौन सा एक व्यय है जो संचित निधि से नहीं दिया जाता?
ठीक है, प्रतिभा पटेल सीनू जी आपका भी सही, सुषमा मौर्य ठीक। बताइए निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है? Which one of the following expense is not weighted on the consolidated fund of India? संचित निधि से नहीं दिया जाता। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सा है इसका? इसका आंसर डी, लोकसभा अध्यक्ष का वेतन और भत्ते, ये संचित निधि से नहीं दिया जाता। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आइए। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राज्य का राज्यपाल नहीं करता? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बड़ा आसान क्वेश्चन। किसका अपॉइंटमेंट राज्यपाल नहीं करता? किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता? ठीक है सोनाली राज बताइए, किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता? किसकी नियुक्ति राज्यपाल? तुरंत जवाब भेजिए, किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता? तो किस, किसकी नियुक्ति राज्यपाल? अमित शाही। किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता? कौन को नहीं करता? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, लेकिन शपथ दिलाता है, नियुक्त नहीं करता, शपथ दिलाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी लोग आंसर सही। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, ध्यान दीजिए। निम्नलिखित में से which one of the following pairs is not correctly matched, बताइए इसमें कौन सा होगा? Which one of the following pairs is not correctly matched. बहुत ध्यान से क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, बहुत ध्यान से, गलती ना होने पाए। इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, बहुत ध्यान से क्वेश्चन दीजिएगा। बताइए भाई इसमें कौन सा आंसर होगा? निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, इसका जवाब भेजिए। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से ध्यान दीजिए, तेईस, प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन, ये प्लासी कहां पे है? भागीरथी नदी के तट पर। कहां पे? भागीरथी, ध्यान रखिएगा भागीरथी नदी है। ये भी क्वेश्चन एक बार एग्जाम में आया था कि प्लासी का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था, तो जवाब क्या देंगे आप लोग? भागीरथी। अब कह रहा है कि यहां पर अहमद शाह था क्या शासक? ठीक है, भागीरथी नदी के तट पर।
यहां का शासक कौन था? आलमगीर द्वितीय। कौन था? आलमगीर द्वितीय। आप लोग वीडियो में यूरोपियों के वीडियो में मुगल काल का पतन पढ़ लीजिएगा। बक्सर के युद्ध समय दिल्ली का शासक कौन था? शाह आलम द्वितीय। बक्सर का युद्ध कब हुआ? सत्रह में। बक्सर के युद्ध के बाद इलाहाबाद की संधि होती है। अंग्रेजों द्वारा बंगाल में बनाया गया पहला नवाब कौन था? मीर जाफर। इसी मीर जाफर को क्लाइव का गीदड़ कहा गया। क्या कहा गया? क्लाइव का गीदड़, क्लाइव का गीदड़ कहा गया। और काल कोठरी घटना सिराजुद्दौला के बीच में सुमेलित कौन नहीं है? ए। ठीक है, काल कोठरी की घटना सिराजुद्दौला के समय हुई थी, एकदम सही है। प्रतिभा पटेल, सीनू जी एकदम सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कह रहा है कि अंग्रेज, अंग्रेजों के किस एक्ट ने एजुकेशन के लिए एक लाख रुपए दिया गया? एक लाख रुपए दिया गया। चैनल को लाइक भी करिए, सब्सक्राइब करिए अगर अच्छा लग रहा है आप लोगों को। बताइए ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए, बताइए एक लाख रुपए, बताइए। पूनम गुप्ता अठारह सौ तेरह होगा, उन्नीस सौ तेरह इसमें नहीं दिया बेटा। बताइए प्रदीप प्रजापति एक लाख रुपए किसमें दिया? अठारह सौ तेरह, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह में, अठारह सौ तेरह में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए। ये वुड डिस्पैच गलत दिया गया, अठारह सौ चौवन है। कब है? अठारह सौ चौवन। इस वुड डिस्पैच को शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा गया, शिक्षा का मैग्ना कार्टा, ध्यान रखिएगा मैग्ना कार्टा कहा गया है। ठीक है, तो इस अधिनियम के तहत चार्टर एक्ट, सभी लोगों का आंसर सही। ठीक है, किसमें? अठारह सौ तेरह के समय। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन बताइए, सूची एक सूची दो को सुमेलित करिए, नीचे दिए गए। फ्री हिंदुस्तान, तारकनाथ, पहले भी मैं डिस्कस कराया हूं। अभ्युदय, मदन मोहन मालवीय, पहला का थर्ड। ठीक है, अभ्युदय सही है। बंगदूत, राजा राम मोहन राय, इंदु प्रकाश रानाडे। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा डी। इसका आंसर क्या होगा? डी। इसका आंसर क्या होगा? डी। ध्यान रखिएगा, फ्री हिंदुस्तान, तारकनाथ, अभ्युदय, मदन मोहन मालवीय, बंगदूत, राजा राम मोहन राय, इंदु प्रकाश रानाडे का। सभी लोगों का आंसर सही है। ये बताइए आर्टिकल सत्रह, अनुच्छेद सत्रह के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए। आर्टिकल सत्रह क्या है? अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता का अंत। क्या है? अस्पृश्यता का अंत। क्या है? अस्पृश्यता का अंत।
ठीक है, बताइए इसमें क्या होगा? यह एक निरपेक्ष अधिकार है, यह व्यक्ति एवं राज्य दोनों के विरुद्ध उपलब्ध है। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? सी। इसका दोनों सही है, एक और दो दोनों सही। जितने लोगों ने सी आंसर दिया एकदम सही। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जब किसी अनुदान की मांग को बिना चर्चा या बहस के पारित कर दिया जाता है तब इसे क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट, आईएएस में आ चुका है तो aro में क्यों नहीं आएगा, ये ध्यान रखिए। जब किसी अनुदान की मांग को बिना चर्चा या बहस के पारित कर दिया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? जवाब तुरंत भेजिए, तुरंत जवाब भेजिए। क्या कहते हैं? गिलेटिन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एक बार आईएएस के मेंस में भी आया था। किसमें? मेंस के एग्जाम में। ध्यान रखिए, जब किसी अनुदान की मांग को बिना चर्चा या बहस के पारित कर दिया जाता है, क्या कहते हैं? गिलेटिन या गिलोटीन कहते हैं। क्या होगा इसका आंसर? ये होगा, एकदम सही। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित सूफी संतों में से किस एक रचनाएं गुरु ग्रंथ साहब में सम्मिलित है? किसमें? गुरु ग्रंथ साहब में सम्मिलित है। ठीक है, ध्यान रखिए, गुरु ग्रंथ साहब पहले संस्करण किसके समय हुआ? अर्जुन देव। सिखों के कौन से गुरु थे? पांचवें, जिनको जहांगीर ने फांसी दिया था। ध्यान रखिएगा, किसको? गुरु अर्जुन देव को किसने फांसी दिया? जहांगीर को। दस सिख गुरुओं में दो सिख गुरुओं को फांसी दी गई, एक जहांगीर जिसको एक, एक गुरु अर्जुन देव किसने दिया? जहांगीर, और एक गुरु तेग बहादुर जिसको किसने दिया? औरंगजेब ने दिया। ठीक है बेटा, अब ध्यान दीजिए, करा कि गुरु अर्जुन देव की जो गुरु ग्रंथ साहब थी उसमें किसका उल्लेख मिलता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में आता है। किसका उल्लेख मिलता है? पूनम गुप्ता, निशा वर्मा, किसका मिलता है? बाबा फरीद का। बाबा फरीद का किसका मिलता है? बाबा फरीद का उल्लेख मिलता है। ध्यान ये रखिएगा, किस गुरु के समय गुरु ग्रंथ गुरु ग्रंथ खो गया था? उसका उत्तर क्या होगा? गुरु गोविंद सिंह। क्या होगा? गुरु गोविंद सिंह। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन आपको सुमेलित करना है। ये क्वेश्चन क्या करना है? सुमेलित करना। तुरंत जवाब भेजिए, इसको मिलाना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मॉडर्न history से एक दो क्वेश्चन आपको डेट से आएंगे, मतलब कि डेट पूछ सकता है। बताइए, इसको आपको मिलाना है। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध कब हुआ? 1824। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध कब हुआ? 1838। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ? 1775। प्रथम आंग्ल मैसूर कब हुआ? 1780। द्वितीय, सॉरी, द्वितीय आंग्ल मैसूर कब हुआ? 1780, जिसमें हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। इसका उत्तर क्या होगा? सी, ए का थर्ड।
बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट। जितने लोगों ने आंसर भेजा एकदम सही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बताइए, राज्य विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? बताइए जरा, जवाब भेजिए इसको, तुरंत जवाब भेजिए। राज्य विधान परिषद का सदस्य, राज्य विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? कम से कम एज कितनी होनी चाहिए विधान परिषद का? तुरंत जवाब भेजिए। विधान परिषद का प्रदीप प्रजापति, ब्रजेश, प्रमोद, तुरंत जवाब भेजिए। कितना? 30 वर्ष। कितना होता है? 30 वर्ष। आईएएस बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? इसका जवाब भेजिए। आईएएस बनने के लिए न्यूनतम एज कितनी होनी चाहिए? तुरंत जवाब भेजिए। आईएएस बनने के लिए न्यूनतम एज कितनी होनी चाहिए? आईएएस बनने के लिए न्यूनतम एज। रणविजय सिंह, शाबाश बेटा, तुम बनोगे भी। यस वाई, ठीक है। पूनम गुप्ता 21 साल बेटा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बताइए, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। इसको आपको सुमेलित करना, यह बहुत आसान क्वेश्चन, इसको मैं डिस्कशन में कई बार बता चुका हूं। इसका जवाब आप लोग तुरंत भेजिए। बताइए, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। पूरे रात मेहनत कर करके क्वेश्चन बनाए जाते हैं, इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा से ज्यादा है। बताइए ये घटनाएं कब हुई, इसका उत्तर तुरंत भेजिए। ठीक है, इसका जवाब भेजिए तुरंत। भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। कामागाटा मारू प्रकरण 1914, गांधी जी का भारत आगमन 1915, होम रूल लीग 1916। क्या होगा? 1916। ठीक है, अब बताइए क्या होगा? 1 2 3 कामागाटो, मतलब कि जो भारत से जहाज लेकर लोग कनाडा चले गए थे। गांधी जी कब आते हैं? 1915 में। होम रूल लीग कब शुरू होता है? 1916 में। ध्यान रखिएगा, अप्रैल 1916 में तिलक के द्वारा और सितंबर 1916 में एनी बेसेंट के द्वारा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आइए। निम्नलिखित मुगल कालीन विद्वानों में से किस एक ने सर्वप्रथम अमेरिका की खोज का उल्लेख किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये तो क्वेश्चन आने की पूरी गारंटी मुझे लग रही है। किस मुगल कालीन विद्वान ने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया? तुरंत बताइए।
अमेरिका की खोज का उल्लेख किस विद्वान ने किया? Which one of the following scholars of the Mughal period has maintained the discovery of America the first time? किसने किया? ये जवाब भेजिए, किसने किया? ठीक है, चौदह सौ बानवे किसकी खोज? अमेरिका के। इसी की खोज के 400 वर्ष बाद पूरे होने पर अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो शहर में धर्म सम्मेलन हुआ था, जिसमें कौन भाग लिया था? विवेकानंद ने भाग लिया था। ध्यान रखिएगा, अमेरिका की खोज के 400 साल पूरे होने पर 1893 के शिकागो के धर्म सम्मेलन में किसने भाग लिया? विवेकानंद ने। ये बात किसने कही थी? अबुल फजल ने कहा था। अमेरिका की खोज का उल्लेख किसने किया? अबुल फजल। इसकी सबसे फेमस पुस्तक क्या है? अकबरनामा। क्या है? अकबरनामा। अबुल फजल का जन्म कहाँ हुआ? राजस्थान के नागौर जिले में। कहाँ हुआ? राजस्थान के नागौर जिले में। एक चीज और ध्यान रखिएगा, नागौर से ही दो अक्टूबर, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था शुरू हुई थी। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। निम्न पर विचार करें। उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, मुख्य निर्वाचन आयोग, उपरोक्त में से किस किन की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा होती है? इन चारों में आप बताइए किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है? इन चारों में किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है? तुरंत जवाब भेजिए। इन चारों में किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है? निम्न पर विचार करिए, उपयुक्त में से किन की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? बहुत आसान क्वेश्चन, किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? पूनम गुप्ता, उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है बेटा, उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, राज्यपाल करता है, मुख्य निर्वाचन आयोग। क्या उत्तर, उत्तर होता होगा? ए, उपराष्ट्रपति का चुनाव होता। क्या होता है? उपराष्ट्रपति का इलेक्शन होता है, उसको राष्ट्रपति चु-, चुनता नहीं, ठीक है। उपराष्ट्रपति का क्या होता है? चुनाव होता है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आइए। भारत में आयकर प्रारंभ करने के लिए कौन उत्तरदायी है? बताइए। भारत में आयकर प्रा-, प्रारंभ करने के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारत में इनकम टैक्स आयकर के लिए किसका नाम आता है? आयकर के लिए किसका नाम आता है? जेम्स विल्सन का। किसका नाम आता है? जेम्स विल्सन का। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आयकर के लिए किसका नाम आता है? जेम्स विल्सन। ये इसका अठारह सौ चौवन का हुई, ठीक है। विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। कहां पे की थी? बंगाल में। लॉर्ड मैकाले भारत में अंग्रेजी शिक्षा के लिए जन्मदाता माना जाता है, अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता। चलिए इस क्वेश्चन को बताइए, ये क्वेश्चन 16 महाजनपद से लिया गया। किससे लिया गया? 16 महाजनपद। ध्यान रखिए, 16 महाजनपद का उल्लेख बौद्ध धर्म की पुस्तक कहां मिलती है? अंगुत्तर निकाय में। और जैन धर्म की पुस्तक कहां मिलती है? भगवती सूत्र में। अब आपको इनको उल्लेख करना है, सुमेलित करिए, तुरंत जवाब दीजिए, तुरंत इसको भेजिए। पूनम गुप्ता बेटा साइड में हो गए, बताओ इसको तुरंत, इस क्वेश्चन का जवाब भेजिए आप लोग तुरंत। अवंती, जिसे उज्जैन कहा जाता है, उज्जैन जहां पे महाकाल का मंदिर, किसका? महाकाल। किस नदी के किनारे? क्षिप्रा नदी के किनारे। कहां पे? क्षिप्रा। तो ए का फर्स्ट, ठीक। गंधार जहां का शकुनी था, गंधार कहां का शकुनी था, कहां? पेशावर, रावलपिंडी, एक और दो। चेदी मध्य भारत में बुंदेलखंड का पूर्वी भाग, वज नेपाल की पहाड़ी गंगा। इसका उत्तर क्या होगा? ए। जितने लोगों ने ए आंसर भेजा एकदम सही, ये आंसर भेजने वाले एकदम सही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। संविधान में निम्नलिखित में से कौन सी अखिल भारतीय सेवा वर्णित नहीं है, ये बताइए। संविधान में which of the following all India services is not described in the constitution? Constitution में कौन सी सेवा नहीं दी गई है बताइए। अखिल भारतीय सेवा का वर्णन नहीं है संविधान में, तुरंत जवाब भेजिए। अखिल भारतीय सेवा का वर्णन नहीं है संविधान में, तुरंत जवाब भेजिए। हाँ भाई गंधारी भी थी, ठीक बेटा। बताइए इसमें भारतीय न्यायिक सेवा क्या नहीं है? इंडियन जुडिशरी सर्विस, ये अखिल भारतीय सेवा में नहीं आती, ये तीनों आती है। यदि आप लोग आईएएस में सिलेक्शन पाएंगे, या तो आईएएस का चॉइस रखेंगे, या तो आईपीएस का, या तो आईएफएस जो भारतीय वन सेवा, या एम्बेसडर के रूप में इंडियन फॉरेन सर्विस। चलिए बताइए, निम्न पर विचार करें, इनमें समवर्ती सूची का विषय कौन कौन है बताइए। समवर्ती सूची का विषय कौन कौन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समवर्ती सूची का विषय। और भाई मैं समवर्ती सूची पर एक क्वेश्चन और बताऊंगा, बताइए समवर्ती सूची, समवर्ती सूची का विषय कौन कौन है? समवर्ती सूची का विषय कौन कौन है, तुरंत जवाब भेजिए। ठीक है Rahul Kumar IAS IPS IFS बताइए, इंडियन फॉरेन सर्विस बताइए, इसमें से कौन सा समवर्ती सूची का विषय ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया था, बताइए इसमें समवर्ती सूची का विषय कौन कौन है, तुरंत जवाब भेजिए। समवर्ती सूची का विषय, समवर्ती सूची का विषय। इन चारों में, इन पांचों में दो ही समवर्ती सूची के विषय है। एक तो आपका क्या है? दंड विधि, और दूसरा विवाह। मतलब दो और पांच समवर्ती सूची के विषय है। दो और पांच समवर्ती सूची के विषय, ध्यान रखिएगा। लोक व्यवस्था, भूमि, जुआ, ये सब किसके विषय है? राज्य सूची के। किसके विषय है? राज्य सूची के। ठीक है, एक प्रश्न का जवाब भेजिए। रेलवे, रेलवे किस सूची का विषय है? संघ सूची का। रेलवे किस विषय का सूची का है? संघ सूची का। लेकिन अगर दे दिया जाए एग्जाम में रेलवे पुलिस, रेलवे पुलिस किसका विषय है? रेलवे संघ का विषय है, यूनियन लिस्ट है, लेकिन रेलवे पुलिस किससे संबंधित है? ये जवाब भेजिए। सीनू बताओ बेटा, railway police union list, state list, concurrent में किसका है? तुरंत जवाब भेजिए। अमित शाह आप बताइए। शाबाश बेटा अमित शाह, राष्ट्र राज्य सूची का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा मंत्रिमंडल की लिखित सूचना पर ही कर सकता है। लिखित सूचना की अनिवार्यता किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई? बताइए। इमरजेंसी लगाने के लिए कौन सा अमेंडमेंट किया गया कि जब तक लिखित सूचना नहीं मिलेगी तब तक नहीं लगाई जाएगी? बताइए, तुरंत जवाब भेजिए इसको। दिनेश कुमार, सुषमा मौर्य एकदम सही। इस, इस क्वेश्चन का जवाब बताइए। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा मंत्रिमंडल की लिखित सूचना पर ही कर सकता है। लिखित सूचना की अनिवार्यता किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई? किसके द्वारा? चौवालीसवें द्वारा। किसके द्वारा? चौवालीसवें, फोर्टी फोर में। ध्यान रखिएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन को लघु संविधान कहते हैं। ध्यान रखना, इसे लघु संविधान भी कहते हैं। बयालीसवें फोर्टी टू में, और इसी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ठीक लोकसभा के कार्यकाल को छह वर्ष कर दिया गया था, लेकिन जब चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ ये छह वर्ष से घटा के पांच वर्ष कर दिया गया। कितना कर दिया गया? पांच वर्ष कर दिया गया था। ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मूल कर्तव्य को जोड़ा, जोड़ा गया था। ध्यान रखिएगा, मूल कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंड पे लिया गया था। किसके रिकमेंडेशन पे? स्वर्ण सिंह। ये नोट जरूर कर लीजिएगा, एग्जाम में आ सकता है कि मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य किसके रिकमेंडेशन पे? स्वर्ण सिंह समिति पे। कौन सी समिति थी? स्वर्ण सिंह समिति। ठीक, ये भूलिएगा मत, एग्जाम में आपके आएगा। पहले मूल कर्तव्य कितने थे? दस, लेकिन 86वें अमेंडमेंट के द्वारा एक ग्यारहवां मूल, मूल कर्तव्य जोड़ दिया गया, जिसमें कहा गया कि हर पेरेंट की रिस्पांसिबिलिटी है अपने बच्चे को शिक्षा दे। ठीक है, हैं? ठीक है, आप लोग चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को भी शेयर करिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न पर विचार करें। साधारण विधेयक, धन विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक, उपरोक्त में से कौन किसके किन के लिए संयुक्त बैठक का प्रावधान है? यह बड़ा आसान क्वेश्चन और बार बार एग्जाम में आता है, बड़ा आसान क्वेश्चन है और एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। बताइए उपरोक्त किसके किनके संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं, ध्यान रखिएगा। संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 किस पे नहीं है? 2 और 3, मतलब धन विधेयक और संविधान संशोधन के लिए संयुक्त बैठक की जरूरत नहीं होती। चलिए आगे बढ़ते हैं, निम्न पर विचार करें। नियंत्रक अटॉर्नी जनरल 76 आर्टिकल, मंत्रिपरिषद 74, मंत्रिपरिषद 75, सीएजी 148। उपरोक्त में किसका किनका वर्णन संविधान में नहीं, ये बताइए इसमें किसका वर्णन संविधान में नहीं है? बहुत आसान क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आता है। निम्न पर विचार करिए। Consider the following: attorney general, budget, council of minister, controller and auditor general. इसमें किसका उल्लेख कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है? बजट का उल्लेख नहीं है। इसका उत्तर क्या होगा? डी, बजट का उल्लेख नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, ध्यान दीजिए। पुस्तक लेखक हिस्टोरिका हेरोडोटस, इंडिका ये सही उल्लेख नहीं है। इंडिका का लेखक कौन था? मेगस्थनीज। इंडिका का लेखक कौन था? मेगस्थनीज। सेलुकस का राजदूत था। नेचुरल हिस्ट्री का पिलानी सही, secret book of the east Max Muller सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आ रहा है, इसका जवाब आप लोग भेजिए। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को भी शेयर करिए। इसमें से कम से कम 10 क्वेश्चन फंसेंगे। ठीक है, बताइए निम्नलिखित युग्मों में कौन सा एक साथ सही सुमेलित नहीं है? शंकरदेव बार बार एग्जाम में आता है। असम का कौन सा था? शंकरदेव। मलूकदास ये गलत है, यहाँ कहा होना चाहिए? इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ था, इलाहाबाद। अब प्रयाग हो गया, अब क्या हो गया? प्रयाग। ध्यान रखिएगा। नरसिंह मेहता गुजरात सही है, यही सुमेलित नहीं है। ठीक है, शंकरदेव सही सुमेलित है। इसमें कहा कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं, कौन इसमें से एक गलत है? शंकरदेव असम सही है, मलूकदास इलाहाबाद है, नरसिंह मेहता गुजरात है, नामदेव महाराष्ट्र है।
अगले क्वेश्चन पे आइए। निम्नलिखित युग्मों से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? दास प्रथा का अंत लॉर्ड एलनबरो कब किया गया? अठारह डेट भी नोट कर लीजिएगा। ठगों का दमन स्लीमैन सही, नरबल प्रथा का अंत लॉर्ड हार्डिंग प्रथम सही, सती प्रथा का अंत यही सुमेलित नहीं है। किसके समय हुआ? विलियम बैंटिक के समय। किसके समय? विलियम बैंटिक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सती प्रथा का सबसे बड़ा कौन था? राजा राम मोहन राय, जिसके प्रयास से क्या हुआ? सती प्रथा का अंत हुआ। अगर अगर एग्जाम में आ जाए सती प्रथा का समर्थक राधाकांत देव। ठीक, पूनम गुप्ता एकदम सही, अनुराग यादव। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को जेबी बीटो, जिसे पॉकेट बीटो कहते हैं, जेबी बीटो का सबसे पहले प्रयोग करने वाले कौन थे? जेबी बीटो का प्रयोग करने वाला राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह राजीव गांधी के कार्यकाल में डाक विधेयक पर लाया था। इसमें कौन होगा? अनुच्छेद 111। कौन सा होगा? अनुच्छेद 111। ठीक है बेटा, एकदम सही। ठीक है, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए। निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक असत्य है? बताइए, इसमें कथनों में कौन सा एक असत्य है? ये ध्यान दीजिए, इसमें से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? ये कह रहा है कि कौन सा कथन असत्य है। संसद के दोनों सदनों में मनोनीत सदस्य होते हैं, ठीक है। मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति को चुनाव में मतदान नहीं कर सकते, सही है। मनोनीत सदस्य मंत्री नहीं बन सकते, मनोनीत सदस्य मंत्री बन सकते हैं। मनोनीत सदस्य क्या होते हैं? मंत्री बनते। जो एंग्लो इंडियन होते हैं क्या होता है? उनको मंत्री बनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आइए। भीमबेटका, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भीमबेटका कहाँ पे? भोपाल के पास। कहाँ पे है? भोपाल। ये पूछा जा रहा है इसमें से चारों में नवपाषाण काल, मध्य पाषाण काल से, पूरा पाषाण काल से, इनमें से कोई नहीं। चैनल को लाइक कर लो बेटा, सब्सक्राइब करिए। किससे है? मध्य पाषाण काल से। किससे संबंधित है? मध्य पाषाण काल से। भीमबेटका कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। अगले क्वेश्चन पे आइए। बंगाल के निम्नलिखित नवाबों को उनको कालक्रम के अनुसार सजाइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए इस पर। बंगाल के निम्नलिखित नवाबों को उनके कालक्रम के अनुसार, इसका जवाब तुरंत भेजिए। बंगाल के नवाबों पर ध्यान रखिए। मुर्शिद कुली खां 1717 से सत्रह ध्यान रखिएगा। सरफराज खां सत्रह से 1740, अलीवर्दी 1740 से 1756, मीर जाफर सत्रह सौ सत्तावन से 1760। अब तो आप इसको मिला ही लेंगे, अब तो आप इसको सुमेलित कर ही लेंगे। चैनल को लाइक करिए, दोस्तों को भी शेयर करिए। इसका क्या होगा? डी। आंसर क्या होगा? डी।
चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। अब ये क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित करिए, निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करिए। ठीक है, इसमें पहले कौन था? हिंदवन। पहले कौन होंगे? हिंदवन। फिर क्या होंगे? परथियाई। फिर क्या होंगे? पहलो। अंत में क्या होगा? कुषाण। इसका आंसर क्या होगा? बी। एकदम सही आंसर क्या होगा इसका? बी। पहले हिंदवन, पहले हिंदवन आए, फिर शक आए, फिर पहलो, फिर कुषाण। इसी के समय सबसे फेमस कौन था? कनिष्क। कौन फेमस था? कनिष्क। इसी के समय चतुर्थ, कल भी चर्चा किए थे, चतुर्थ बौद्ध काउंसिल हुई थी जिसके अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करिए। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करिए। एकल नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप कहां से लिया गया? ब्रिटेन के संविधान से। क्या कह रहा है? सिंगल सिटीजनशिप कहां से लिया गया? ब्रिटेन के संविधान से। अवशिष्ट शक्तियां कहां से ली गई? कनाडा के संविधान से। न्यायपालिका स्वतंत्रता कहां से लिया गया? अमेरिका के संविधान से। इसका उत्तर क्या होगा? सभी सही है, एकदम सही। इसका आंसर क्या होगा? डी। उपरोक्त में से सभी क्वेश्चन सही है। आप लोगों को 46 क्वेश्चन को डिस्कस कराया गया, हिस्ट्री और polity दोनों के। अब आपके सामने साइंस, साइंस वाले सर आ रहे हैं, साइंस के क्वेश्चन डिस्कस कराए जाएंगे और आप लोग बने रहिए। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। बहुत से क्वेश्चन एग्जाम में सेम आपको मिलने की गारंटी है। ओके, थैंक यू बेटा।
आ जाइए। Hello guys, welcome back to our channel XAAM BUDDY। मेरा नाम है सत्येंद्र पाठक और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेहतरीन उम्दा कृष्ण के सवाल जो कि विज्ञान पे आधारित है। ठीक है, चलिए फटाफट से देखना शुरू कर दिए। पहला पूछ रहे हैं, ओहो नेक्स्ट करते हैं। <laughs> चलिए इसको देखिए, which one of the following is not correctly match. इनमें से कौन सा सही से सुमेलित नहीं है? ऑडोमीटर की बात कर रहे हैं। ऑडोमीटर, आप लोग फटाफट से कमेंट सेक्शन में आंसर बताते रहेंगे। ओके ओके ओके, चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हाँ, तो ऑडोमीटर क्या कह रहे हैं? फिक्स्ड बाय व्हीकल व्हील्स कह रहे हैं कि व्हीकल व्हील्स में दूरी मापने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। ऑन्डोमीटर कल हम लोगों ने डिस्कस किया था, इसमें क्या होता है? फ्रीक्वेंसी मेजर करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की, विद्युत चुंबकीय तरंगों की क्या करते हैं? फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति मापने की कोशिश करते हैं। ऑडियोमीटर ध्वनि तीव्रता हो गई है ना, डेसिबल में मापते हैं।
गायरोस्कोप की अगर बात करेंगे, कह रहे हैं ये, अ, denotes the body action through the graph, कह रहे हैं बॉडी एक्शन यानी शारीरिक क्रियाओं का, नहीं नहीं शारीरिक क्रियाओं का ग्राफ निरूपण नहीं होता इसमें, इसमें कोणीय वेग माप लेते हैं, कोण माप लेते हैं, या फिर हम ओरिएंटेशन ऑफ बॉडी मेजर करते हैं। क्या करते हैं? ओरिएंटेशन ऑफ बॉडी मेजर करते हैं। गायरोस्फीयर जो होता है, गायरोस्कोप जो होता है आपके, आपके मोबाइल यानी सेलफोन में भी होता है, जो उसका थ्री डायमेंशनल लोकेशन दिखाता है, एक्स वाई जेड एक्सेस में उसका पोजीशन दिखाता है, कहां अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। तो लास्ट वाला ऑप्शन ये गलत हो जाता है। इसकी जगह पे अगर एंगल की बात कर लेते, एंगुलर वेलोसिटी की बात कर लेते, झुकाव या स्लोप की बात कर लेते तो ये सही हो जाता, बाकी सभी सही है। ओके, ऑडोमीटर क्या होता है? दूरी मापने वाला यंत्र होता है। चलिए अगले पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है frequency band used in FM broadcast service. कह रहे हैं एफएम ब्रॉडकास्ट जो होता है यानी फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, आपके एग्जाम में आया था, एफएम का फुल फॉर्म बताइए, बड़ा आसान सा सवाल। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन क्या होता है? मॉड्यूलेशन क्या करते हैं इसमें? फ्रीक्वेंसी के आधार पर डोपिंग करके सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है। देखिए पहली बात क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं इसकी रेंज जो होती है 109 से 139 होती है, दूसरा बता रहे हैं 54 से 75 होती है, तीसरा बता रहे हैं 76 से 87 और लास्ट में बता रहे हैं 88 से 108 मेगाहर्ट्ज होती है। Very good very good very good awesome. तो सही जवाब क्या हो जाता है आपका? सही जवाब हो जाता है ऑप्शन नंबर डी की 88 यानी 87.5 भी लिखा रहता है, 87.5 से लेकर के लगभग 108 मेगाहर्ट्ज तक लाई करता है। और आपको बता दें ये फ्रीक्वेंसी बैंड के कई चरण होते हैं, कुल टोटल 4 चरण होते हैं, 4 टाइप के होते हैं। अगर फेज 1 की बात करें तो उसमें हम लोग बात करते हैं 65 से लेकर के 88 तक की बात करते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें टीवी फ्रीक्वेंसी याद कर लीजिए, इसे टीवी फ्रीक्वेंसी, टेलीविजन की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है, 65 से 88 मेगाहर्ट्ज तक रहता है। उसके बाद में आपका एफएम आ जाता है, उसके बाद में हाई फ्रीक्वेंसी जोन आ जाता है, वीएचएफ। वैसे इसका फुल फॉर्म होता है VHF, very high frequency zones. इसका पहला जोन जो था टीवी वाला वो लो जोन बुलाता है, उसके बाद में हाई जोन, फिर वेरी हाई, फिर अल्ट्रा हाई। बाकी आपके सिलेबस में नहीं है, ज्यादा टिपिकल हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इबोला और जीका, ये दोनों के दोनों वायरस हैं। इबोला और जीका दोनों वायरस हैं। इनका नाम किससे लिया गया है और इन्हीं वायरसेस के नाम पर ही इस रोग का भी नाम दे दिया गया है। फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा इसका सही जवाब। कमेंट सेक्शन में अपने जवाब जरूर दिया करें और त्वरित रूप से जवाब दें, है ना। अगर आपको उससे संबंधित कोई स्पेशल नॉलेज भी है वो भी आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है, ताकि डिस्कशन हो जाए, ज्यादा से ज्यादा लोग इससे लाभान्वित हो। सही जवाब क्या हो जाता है? इबोला। इबोला एक नदी है। कहां पे नदी है? कांगो गणराज्य में। कांगो में एक नदी बहती, कांगो गणराज्य में एक नदी बहती है, कांगो बोलते हैं इसको, जायरे बोलते हैं, एकमात्र नदी जो विषुवत रेखा को दो बार काटती है, है ना, विषुवत रेखा को काटती है इबोला, ये कांगो नदी, ठीक है, जायरे। इबोला जो है, इबोला कांगो गणराज्य का एक क्या हो जाता है? एक नदी है। क्या है? एक नदी है।
और इसी के आसपास में कुछ लोगों ने क्या किया, सुअर का मांस खाया और वहीं बीमार हुए। आंतरस्राव जैसी बीमारी हो जाती है। क्या होती है? आंतरस्राव मतलब आंतरिक स्राव, आंतरिक स्राव यानी कि इंटरनल ब्लीडिंग हो जाती है ब्लड की, यानी ब्लड क्लॉटिंग नहीं बन पाता। जीका की बात करें अगर, जीका एक जंगल है, कहां पे? युगांडा में। युगांडा के जंगलों की बात हो रही है, किससे? जीका की। तो आप देख लीजिए नदी और जंगल, that is option number C is the correct one. नदी और जंगल, बिल्कुल सही बात, सारे लोग सही हैं। नदी और जंगल। जीका क्या है? मस्तिष्क आघाती है। ये क्या करता है? भ्रूणावस्था में ही शिशुवत पे, शिशु के मस्तिष्क का विकार रोक, विकास रोक देता है और उनका डेवलपमेंट सही से नहीं हो पाता। इबोला आंतरिक स्राव संबंधी, दोनों वायरसेस हैं, ठीक है। हाँ, इसे देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आया है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? Which of the following is not correctly match. पहला बता रहे हैं कोबाल्ट 60, कोबाल्ट 60, अच्छा ये 60 70 ये सब लिखा रहता है, इसका मतलब जरा समझ लो। इसका मतलब ये होता है एक नॉर्मल एलिमेंट आप ले लेते हैं, एक नॉर्मल एलिमेंट आप ले लेते हैं ना, जैसे मान लो आपने सोडियम ले लिया, ठीक है, तो इस नॉर्मल एलिमेंट के नाभिक में उतने ही प्रोटॉन होंगे जितना उसका एटॉमिक नंबर होगा। लेकिन आपको क्या करना है, इसमें रेडियो एक्टिविटी लानी है। रेडियो एक्टिविटी मतलब क्या करना है, विकिरण क्षमता लानी है, ठीक है, रेडियो धर्मिता लानी। कौन खोजा था? मैडम क्यूरी ने, है ना। तो क्या करता है, विकिरण धर्मिता लाने के लिए इसका न्यूक्लियस का साइज बढ़ा दो या न्यूक्लियस में कुछ और मटेरियल डाल दो, ठीक है। जब और मटेरियल अगर आप डाल देते हैं तो उसके अंदर भी रेडियोधर्मिता आ जाती है। उसी रेडियो एक्टिविटी के आधार पर हम अलग-अलग काम उससे कर पाते हैं। और आपको ये बता दें कि कोबाल्ट 60 का प्रोडक्शन कहां होता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में हम इसका प्रयोग करके उत्पत्ति करा लेते हैं। कोबाल्ट 60 जो होती है ये रेडियोथेरेपी जो कैंसर में दी जाती है, रेडियोथेरेपी उसमें इस्तेमाल कर लिया जाता है। आर्सेनिक की बात करें तो ये ट्यूमर के इलाज में, किसके? ब्रेन ट्यूमर्स के इलाज में, ठीक है, पहचान में, इलाज में नहीं पहचान में। अगर रेडियो सोडियम, रेडियो सोडियम क्या होता है? सोडियम 24, ये क्या होता है? आइसोटोप्स हैं, सारे के सारे क्या होते हैं? आइसोटोप्स। आइसोटोप्स का मतलब क्या होता है? आइसो मतलब होता है समान, क्या होता है? समान। टॉप मतलब उनका परमाणु क्रमांक, ठीक है। अगला क्या कह रहे हैं? गोल्ड 198 कह रहे हैं ट्रीटमेंट ऑफ रैटलिंग डिफेक्ट नहीं है, गलत हो गया, ये भी कैंसर के इलाज में हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका गलत हो जाता है। अगर सोडियम की बात करें तो इसमें क्या करते हैं, ब्लड फ्लो को मेजर करते हैं, इसमें व्यक्ति को इंटेक कराया था उसका पाथ डिपेक्ट करते हैं, यानी ब्लड क्लॉटिंग कहां पे है, किस हिसाब से उसका फ्लो हो रहा है, इसके लिए हम लोग रेडियो सोडियम का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट करते हैं, सोडियम लेवल्स भी चेक करते हैं। हाँ, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इंसुलिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? इंसुलिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? साथ साथ में आप बताएंगे विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी मेटल मिलती है, ये भी बताएंगे। Very good very good very good, सारे सारे सही थे। तो इसमें कौन सा सही जवाब हो जाएगा? Option number, very good Poonam Gupta ji, सही जवाब हो जाता है option number C, that is जस्ता यानी जिंक। जिंक जो होता है इस सेंट्रल एलिमेंट किसका हो जाता है? इंसुलिन का हो जाता है। जिंक है जो जलधारिता के लिए बेहतरीन काम करता है। तो जब कभी जिंकोला, एक आपने टैबलेट भी सुना होगा जिंकोला, है ना, तो जिंकोला का मतलब ये है कि जब कभी उल्टी दस्त समस्या आती है तो जिंक संबंधी चीजों की तादाद बढ़ाई जाती है शरीर में, ताकि जलधारिता बढ़ाई जा सके। बी ट्वेल्व में कोबाल्ट की मात्रा, कोबाल्ट की मात्रा होती है। बी नाइन में आयरन की मात्रा होती है।
यहां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, which one of the following is not correctly matched. पहला एंथोसायनिन की बात कर रहे हैं, किसमें बात कर रहे हैं, कह रहे हैं एप्पल का जो कलर होता है, ये सब क्या है, पिगमेंट इंडिकेटर्स हैं, क्या है, वर्णक है, क्या है, वर्णक है जो कलर दे, वर्णक मतलब कलर देने वाले हैं। तो एप्पल को कलर कौन देता है, एंथोसायनिन देता है। लाइकोपीन कह रहे हैं टोमेटो का कलर दे देता है। जेंथोफिल की बात कर रहे हैं टर्मरिक की, टर्मरिक यानी कि हल्दी की बात कर रहे हैं, और लास्ट में बात कर रहे हैं कैरिकाजेंथिन की, पपीते की। बताइए फटाफट से इसमें कौन सा सही जवाब नहीं है। सही जवाब इसमें क्या हो जाता है कि हल्दी का ये सुमेलित नहीं है, इसका नाम क्या होता है, करक्यूमिन। करक्यूमिन की वजह से हल्दी का कलर येलो होता है। क्लियर हो गई बात? नहीं नहीं नहीं, option number C is the incorrect one, option number C is the incorrect one. Very good very good very good, मजा आ गया बिल्कुल। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? पहला बता रहे हैं नीला थोथा, that is blue vitriol, blue thumb नहीं है, ब्लू विट्रॉल की बात कर रहे हैं, कॉपर सल्फेट। फिर बात कर रहे हैं हाइपोसोडियम सल्फेट की, फिर बात कर रहे हैं वॉशिंग सोडा की, सोडियम सल्फेट को क्या कहते हैं, गोबर सॉल्ट भी बोलते हैं, ग्लोबर सॉल्ट भी बोलते हैं। Baking soda sodium bicarbonate, washing soda sodium carbonate. अब आपको बताना है इसमें से कौन सा ऐसा है जो सही से मिलान नहीं दिखा रहा है। नीले की बात तो हो गई, आप हरे और सफेद की बता दें, हरा और श्वेत थोथा या विट्रॉल की भी बात बता दें कमेंट सेक्शन में। इसमें सही गलत जवाब आता है बी, इनकम्प्लीट ऑप्शन ही है। हाइपोसोडियम सल्फेट एक इनकम्प्लीट ऑप्शन ही है, इनका नेमिंग के बजाय इन्होंने ऑप्शन सही नहीं दिया, तो इसी वजह से ऑप्शन नंबर बी इनकरेक्ट आता है। वॉशिंग सोडा भाई सही बात है। बेकिंग सोडा की बात करें सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3 सही बात है, है ना। अगर हाइपो की बात करें, इसको अगर हटा दें गोबलर सॉल्ट हो जाता है। अगर नीला थोथा की बात करें क्या होता है, कॉपर सल्फेट होता है। हरा मतलब फेरस सल्फेट, व्हाइट मतलब जिंक सल्फेट, है ना। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट पे चलते हैं। कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक एस्पिरिन का नाम है? एस्पिरिन, एस्पिरिन दवाएं जो सर दर्द में आप लोग लेते रहते हो ना, दर्द में एक दर्द निवारक बूटी के तौर पे लेते रहते हैं। बताइए फटाफट से। चलिए इसका सही जवाब मैं बता रहा हूं, acetyl salicylic acid, salicylic acid, acetyl salicylic acid, salicylic acid, acetyl salicylic acid. Option number C आपका करेक्ट हो जाता है। यहां बताएंगे आप बोन ऐश, बोन ऐश का मतलब होता है राख, हड्डियों की राख, यानी हड्डियों के निर्माण में जो मूल घटक है वो कौन है, हड्डियों का निर्माण घटक में मूल कौन है, निर्माण में मूल घटक कौन सा है, बताइए। देखिए पहली बात आप ध्यान रखें, कैल्शियम की मात्रा शरीर में बहुत ज्यादा मात्रा में होती है, है ना। कैल्शियम बहुत भारी मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। लेकिन अगर आप बात करेंगे कि कहां पाया जाता है, तो आप कहते हो सर बोन्स में पाया जाता है। तो बोन्स में सीधा कैल्शियम थोड़ी जड़ा होगा, कैल्शियम किसी सॉल्ट के रूप में होगा, है ना। हर एलिमेंट हमेशा खुद को स्टेबल करने के लिए एक सॉल्ट बनाने की कोशिश करता है या रिएक्ट करने की कोशिश करता है। तो तो किस सॉल्ट के रूप में रहेगा ये? फॉस्फेट के रूप में रहेगा, फॉस्फेट के रूप में रहता है। और कैल्शियम और फास्फोरस का विनिमय कौन करता है, यानी कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन कौन कराता है? तो आप बताते हो पैराथायरॉइड ग्लैंड, जैसे आप कोलिप का हार्मोन बोलते हो ना, उससे स्रावित हार्मोन को चौरासी अमीनो एसिड से मिलकर के बना होता है, है ना। अगर इसकी बात करोगे थायराइड की, थायराइड भी कैल्सिटोनिन हार्मोन से इसका सहायता करता है। इन दोनों के सहायक हार्मोन की बात करोगे तो vitamin D, vitamin D is a hormone, vitamin D also known as hormone इस जाना जाता है, विटामिन डी को हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कैल्शियम सल्फेट नहीं सीनू पाटनवाजी, कैल्शियम फॉस्फेट। निम्नलिखित में कौन सा माइक्रोब माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म पानी के उबलने के बाद भी जीवित और सक्रिय रहता है? और हम आपको बता दें, ऐसे जीवाणुओं को मारने के लिए स्टरलाइजेशन में, स्टरलाइजेशन में क्या करते हैं, स्टरलाइजेशन में क्या करते हैं, ऑटोक्लेव मेथड का यूज करते हैं। ऑटोक्लेव मेथड क्या होता है? इसमें क्या होता है कि टेम्परेचर के साथ साथ में आप प्रेशर भी बढ़ाइए, टेम्परेचर तो बढ़ा ही रहे हैं आप, आप प्रेशर भी बढ़ाइए, पी भी बढ़ाइए, प्रेशर भी बढ़ाइए, यानी कुकर जैसा कुछ एटमॉस्फेयर दीजिए, समझ रहे हैं? बताइए कौन सही हो जाएगा इसमें? वेरी गुड, वेरी गुड, नहीं नहीं सही जवाब हो जाता है इसमें बीजाणु, दैट इज स्पोर्स। ये जो बीजाणु होते हैं, चाहे कवक के हों, चाहे किसी फूल के हों, पत्तियों के हों, ठीक है, किसी भी प्रजाति के क्या हो, स्पोर्स हों, है ना। ये क्या है, एक ऑर्गन है, एसेक्सुअल प्रोडक्ट है, क्या करते हैं, हवा में उड़ते हैं, पोलिनेशन का काम कराते हैं, है ना। तो ये स्पोर्स जो होते हैं, ये स्पोर्स जो होते हैं जल्दी डिके नहीं होते हैं, बीज बहुत दिनों तक संरक्षित रहता है, ध्यान रखें इस चीज का। तो इनको डिके कराने के लिए, और इससे बहुत सारे लोगों को एलर्जी भी रहती है, तो इसको डिके कराने के लिए टेम्परेचर के साथ साथ में प्रेशर भी बढ़ाना पड़ता है। तो आप ध्यान रखेंगे कि इसके स्टरलाइजेशन में हम लोग क्या यूज करते हैं, ऑटोक्लेव मेथड का यूज करते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन मानव रक्त में नहीं पाया जाता है ना? जब आप प्लाज्मा की बात करते हो, 55% प्लाज्मा की बात कर देते हो, है ना, तो उसी में बात करते हो आप प्रोटीन्स की कुछ जो प्लाज्मा में पाए जाते हैं, जिनमें मुख्य तौर पर, खैर आप बताओगे पहले आंसर बताएं फिर हम आप आगे बताते हैं। लाइकेन, अभी सही पूछ रहे हैं लाइकेन क्या होते हैं। लाइकेन वही जो आप हम आपको पढ़ा रहे थे जब पीएच पेपर, तो हमने आपको समझाया लाइकेन। लाइकेन कुछ और नहीं होते, कवक और एल्गी के मिक्स मिश्रित रूप होते हैं। ऐसी जगहों पर जहां नमी की मात्रा हो लेकिन पर्याप्त मात्रा ना हो और पथरीला चट्टानी एरिया हो, है ना, तो ऐसे में क्या करते हैं, वो हाइब्रिडाइज होकर के एक नया रूप लेते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं लाइकेन। ठीक है, क्या बोलते हैं, लाइकेन। लाइकेन क्या है? हाँ, लाइकेन को पढ़ा किसके अंतर्गत जाता है, तो आप कहोगे फंगस, कवक के अंतर्गत पढ़ा जाता है। पर कवक प्योर नहीं होते, वो क्या है, हाइब्रिडाइज कवक हैं जो कि एल्गीज के साथ में दोनों के लक्षण दिखाते हैं। ठीक है, चलिए बिल्कुल सही बात है। कैसीन जो है ये दूध में पाया जाने वाला प्रोटीन है। एल्बुमिन की बात करो तो आप कहते हो ये ऑन्को प्रेशर, ऑन्को प्रेशर क्या होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर, परासरणी दाब, यानी आपके रक्त में निश्चित मात्रा में जल बना रहे ताकि दाब हर जगह बना रहे, हर एंगल, हर अंग आपका सही से काम करे, एल्बुमिन का काम हो गया। ग्लोबुलिन की, ग्लोबुलिन की बात करोगे तो ग्लोबुलिन क्या है, ये पैकेजिंग मटेरियल्स हैं। क्या है पैकेजिंग, जैसे लिपिड्स का अगर पैकिंग करना करके कहीं पहुंचाना हो, है ना, लिपिड्स का पैकिंग करके कहीं पहुंचाना, स्थानांतरित करना हो, हार्मोन का ट्रेवलिंग कराना हो, यानी चीजों का यातायात कराने के लिए ब्लड में कौन होते हैं, ग्लोबुलिन होते हैं। क्लियर हो गई बात।
फाइब्रिनोजन तो आप जानते ही हो कि ये थक्का जमाने के लिए काम आते हैं, है ना। इसे क्या होता है, थक्का जमाने काम होता है। एक क्वेश्चन आपका अभी बन सकता है क्योंकि अभी प्लाज्मा थेरेपी चल रही थी, तो आप बताएंगे प्लाज्मा में से क्या निकाल दिया जाए कि बचे हुए पार्ट को हम बोलते हैं सीरम। बताइए, सीरम बोल देते हैं बचे हुए पार्ट को। प्लाज्मा में से कौन सी चीज हटा दो आप कि आपको सीरम मिल जाए ताकि आप प्लाज्मा थेरेपी अपना सको। फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन क्या करता है, थक्का जमाता है। आप उसको निकल, निकाल दो, उसको आप निकाल दो, उसको आप निकाल दोगे तो आप क्या होगा, क्लॉटिंग नहीं होगी, आप उसे संरक्षित कर सकते हो, उसको स्टोर रख सकते हो। तो डोनेशन में फाइब्रिनोजन को हटा दिया जाता है, निकाल दिया जाता है, ध्यान रखें इसका। फाइब्रिनोजन क्या करता है, फाइब्रिन बनवाता है, और फाइब्रिन क्या होता है, रक्त का थक्का जमाने के लिए काम आता है। कह रहे हैं मोम पर प्रेशर बढ़ाया जाए, प्रेशर बढ़ा रहे हैं तो उसका गलनांक क्या होगा, उसका गलनांक क्या होगा, दिमाग लगा के सोचना। परिवार में ताऊ जी ने दबाव डाला और सारे बच्चे साथ साथ, सारे बच्चे क्या हो गए, साथ साथ हो गए। और अगर आप गलनांक की बात करें हो, गलनांक का मतलब होता है टेम्परेचर दे देना और उसको पिघला देना, ऐसा तापमान जिस पर वो पिघल जाए। कौन होते हैं तापमान, पड़ोसी होते हैं जो आके गलनांक बढ़वाने काम करते हैं, तोड़ने काम करते हैं। लेकिन दादाजी का दबाव बहुत है जोड़े रखने का, तो बताइए अगर दादाजी का दबाव ज्यादा होगा तो पड़ोसियों को ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी कि नहीं करनी पड़ेगी, बताइए आप। तो सही जवाब क्या हो जाएगा कि बढ़ जाएगा, गलनांक बढ़ जाएगा। समझ रहे हैं आप बात को, गलनांक क्वथनांक ये बढ़ जाते हैं जब दबाव बढ़ता है, ध्यान रखें इस चीज का। हाँ, हालांकि कुछ कंडीशंस ऐसे होते हैं जहां व्यक्ति टूट जाता है, यानी इतना परेशान हो गया उस व्यक्ति से, उस दबाव से कि जरा सी चिंगारी काफी हो गई। यानी कि आप दोनों को समझिए, आमतौर पर बढ़ेगा, लेकिन उनका ही बढ़ेगा जिनका आयतन बढ़ता हो गर्म करने पर, जिनका वॉल्यूम गर्म करने पर बढ़ता हो। समझ रहे हैं आप बात? जैसे अगर आप बर्फ की बात करो, बर्फ को जब आप गर्म करते हो तो पिघलेगा, तो वाटर का वॉल्यूम बर्फ से कम होता है, जल का वॉल्यूम क्या होता है, बर्फ से कम होता है, ध्यान रखें इसको। तो जल क्योंकि कम होता है, पहले क्या थे, ज्यादा थे, पास लाने आपने प्रेशर बढ़ा दिया, प्रेशर बढ़ा दिया तो क्या हो गया, पास पहले से ले आए, है ना, आपने पहले से पास ले आए। तो ध्यान रखें कि आप दूर से पास करो, उसमें क्या बन रहा है, जल बन रहा है। ऐसी चीजें जो प्रसारित हों, क्या हो, जो प्रसारित हों, जो गर्म करने पर प्रसारित हों, एक्सपेंशन दिखाएं, उनका बढ़ेगा। और बर्फ जैसे पदार्थ जो प्रसारित नहीं होते, जो दबाव डालने पर, जो गर्म करने पर प्रसारित यानी एक्सपैंड नहीं होते, उनका घटेगा। ठीक है, बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक था, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन नीडेड था इसमें। देखते हैं कितने हमारे साथ बने हैं। अच्छा, वेरी नाइस। चलिए इसमें बताइए, कार्बन मोनोऑक्साइड की बात कर रहे हैं, बेंजीन की बात कर रहे हैं और डाइऑक्सिन की बात कर रहे हैं। आपसे पूछ रहे हैं इनमें से कौन सा सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक, ठीक है, और कार्सिनोजेनिक एलिमेंट जो है वो भी आप बताएंगे, कैंसर कॉजिंग एलिमेंट का नाम भी बताएंगे। तो कह रहे हैं इसमें से कौन कौन से ऐसे हैं जो सिगरेट के धुएं में पाए जाते हैं। बिल्कुल सही बात है मोहम्मद आरिफ जी, आप सारे लेक्चर्स देखें साइंस के, बहुत बेहतरीन है, ऐसे एग्जाम्पल से भरे हुए पड़े होते हैं, थोड़ा डिटेल लेक्चर जो होते हैं। चलिए सही जवाब इसमें क्या हो जाएगा भाई, देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड की आप बात कर रहे हैं, जब कभी भी इनकम्प्लीट कंबशन होता है, पूर्ण दहन ना हो, भाई तोड़ा है तो कायदे से तोड़ दीजिए, है ना, अगर किसी को तोड़ा है तो कायदे से तोड़ दीजिए कि दोबारा उठे ना। अगर आपने इनकम्प्लीट तोड़ा है तो वो फिर से जब बनेगा तो आपको तोड़ेगा। बात समझ में आ रही? इनकम्प्लीट कंबशन का मतलब होता है कि आप तोड़ते समय, तोड़ना मतलब क्या होता है, दहन, ऑक्सीडेशन है ना, ऑक्सीजन के साथ में उसका ऑक्सीकरण। आपने कहा ऑक्सीकरण सही कराया नहीं, कार्बन मोनोऑक्साइड बनाया, कार्बन डाइऑक्साइड बनाना था, यानी ये सही नहीं है। ये क्या करेगा, रिएक्ट करेगा, ये रिएक्ट करेगा, स्टेबल नहीं हुआ, सिंपलर मॉलिक्यूल्स में नहीं टूट पाया। तो ध्यान रखें ये खतरनाक है, बेंजीन खतरनाक है। तो ये दोनों ऑप्शन आपके, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आता है। One and two are the main pollutant in the cigarette smoke. क्या है, सिगरेट स्मोक के मुख्य पॉल्यूशन, पॉल्यूटेंट है। गुणसूत्रों की संख्या के परिवर्तन के आधार पर अनुवांशिक विकार, अनुवांशिक मतलब जेनेटिकल डिसऑर्डर, ठीक है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चले, पीढ़ी दर पीढ़ी चले। Very good very good very good. CO react हो, बिल्कुल सही बात है अमित सही, बिल्कुल सही बात है। वाहनों से निकलने वाला, वाहनों से निकलने वाला प्रदूषक एलिमेंट कौन था, तो आप बताते हो कार्बन मोनोऑक्साइड, है ना। गैस की अगर बात करते हैं मुख्य बड़े तौर पे, अगर मेटल की बात करते हैं तो मेटल की अगर आप बात करेंगे तो क्या हो जाता है, कमेंट सेक्शन में बताएँ, वाहनों से कौन सा प्रदूषक तत्व निकलता है मेटल में। यहां बात करें जेनेटिक डिसऑर्डर, कह रहे हैं colour blindness, that is Daltonic disease, that is वर्णांधता। वर्णांधता को डाल्टोनिक डिजीज कहते हैं। वर्ण मतलब होता है रंग, अंधता मतलब दिखता नहीं, यानी कुछ लोगों को लाल और हरे रंग में विभेद नहीं हो पाता। कुछ ऐसे होते हैं कोई कलर नहीं देखते, उनको black mind black and white दिखता है। और ये भी पूछा जाता है जो डाल्टोनिक डिजीज से पीड़ित लोग हैं उनको किस तरह के चश्मे का इस्तेमाल कराया जाता है, यानी कौन से चश्मे का इलाज उनके लिए बेहतर रहेगा जिनको क्या हो, कलर ना दिख रहा हो, बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में। फिर दूसरा बता रहे हैं ग्वाइटर यानी घेंघा रोग, स्लीप एपनिया या एनीमिया, इसका मतलब होता है कि आपको स्लीपिंग डिसऑर्डर है, ठीक है। डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम का मतलब क्या हो जाता है बताइए फटाफट से। बिल्कुल सही बात सीनू पटनवारी, that is lead, very good very good, शीशा लेड, ब्रिजेश बिल्कुल सही बात है, सारे लोगों ने सही जवाब दिया, वेरी नाइस। यानी lead is the factor that leads to pollution of environment, वही वो मेटल है, वही वो मेटल है। कलर ब्लाइंडनेस की अगर बात करो तो इसमें वुमेन कैरियर होती है, जेनेटिकल डिजीज है पर वुमेन कैरियर होती है, जेनेटिकल डिसऑर्डर है पर उतनी बड़ी नहीं है। तो आपको अगर एक विकल्प एक साथ दिखे आपको बेहतरीन वाला चुनना है, एग्जाम में आया हुआ है ना ये क्वेश्चन, तो ध्यान रखें सबसे बेहतरीन वाला चुनना है। और सबसे बेहतरीन क्या हो जाएगा इसमें, डाउन सिंड्रोम। इसमें आपको पता है कि फीमेल्स में एक्स का पेयर नहीं बन पाता, एक ही एक्स रहता है दूसरा पेयर नहीं बनता, सीधे डीएनए में आप घुस गए हो ना, सीधे डीएनए की बात कर रहे हो ना। तो इसमें क्या होता है डाउन सिंड्रोम, इसमें क्या होता है मस्तिष्क विकार हो जाता है, सही से क्या होता है बॉडी विकास नहीं हो पाता सही, मतलब समझ लीजिए पूरी तरीके से चेहरा और फैला फैला फूला फूला सा लगता है। तो डाउन सिंड्रोम वाले बच्चों को देख करके आप आइडिया लगा लोगे कि हाँ इनको डाउन सिंड्रोम है, है ना, चेहरे से पता चल जाता है। हालांकि बचपन में कुछ इसके उपचार भी हो जाते हैं। सही जवाब जेनेटिक डिसऑर्डर का डाउन सिंड्रोम हो जाएगा। वर्णांधता में क्या होता है, कलर ब्लाइंडनेस हो जाती है, और इसमें पोलराइज्ड, पोलराइज्ड, पोलराइज्ड मतलब क्या होता है, ध्रुवीकृत, है ना, लाइट जो होती है हर तरफ बराबर से फैलती है, आपने इसको क्या किया, इसका ध्रुवण करा दिया, यानी किसी टू डायमेंशन में करा दिया। तो polarised light beam, polarised glasses का इस्तेमाल करके हम वर्णांधता दूर कर सकते हैं। वुमेन्स इसकी कैरियर होती है और पुरुषों में ये रोग पाया जाता है। एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी में कौन लेकर आता है, वुमेन्स लेके जाती हैं, और पुरुषों में रोग पाया जाता है। चलिए इसको बताइए।
देखते हैं कितने लोगों ने सही जवाब दिया। वेरी गुड वेरी गुड, अरे वाह, मंगोलियन। अरे नहीं भाई, चेहरे पर मत जाइए, इस तरह भी नहीं चले जाइए। <laughs> जीवाणुओं को पादप जगत में रखा जाता है। जीवाणु यानी बैक्टीरियाज, बैक्टीरियाज को हम किसमें पढ़ते हैं? प्लांट किंगडम के अंतर्गत पढ़ते हैं। रीजन बता रहे हैं, कह रहे हैं क्योंकि इसमें सेल वॉल पाई जाती है और हमें पता है कि सेल वॉल जो है यही हमारा बाइफर्केशन का उदाहरण है। आपसे एग्जाम में पूछा गया था कि ये बताइए कि प्लांट में और एनिमल में डिफरेंस क्या है। कुछ लोगों ने क्लोरोफिल बताया, लेकिन क्लोरोफिल आधारित नहीं है, यानी वो क्लासिफिकेशन में हमने क्लोरोफिल का उदाहरण नहीं लिया है, है ना। क्लोरोफिल को हमने उदाहरण के तौर पे नहीं लिया। हमने क्या लिया है मेन डिफरेंस के लिए? सेल वॉल लिया। क्या लिया है? कोशिका भित्ति ली है, कोशिका भित्ति ली है। समझ रहे हैं आप बात को? Cell wall is the main reason of division, main basis of division, यानी वर्गीकरण का सबसे बड़ा आधार क्या है? कोशिका भित्ति। सही बात है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है। Very good very good very good. A wrong है, नहीं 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 नहीं, जीवाणु को पादप जगत में रखा था भाई। Bacterias are studied in plant family और सेल वॉल इनके पास में पाया जाता है, आप ध्यान रखें इसे, इसे आप ध्यान रखें सेल वॉल इसमें पाया जाता है। और दूसरी बात यह भी रखें कि जितने भी एंटीबायोटिक्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो रिएक्ट ही करते हैं सेल वॉल पर, सेलुलोज पर। और अगर इसीलिए एंटीबायोटिक वायरस पे काम नहीं कर पाते क्योंकि उनका सेल वॉल कैसा होता है, उनका बाउंड्री क्या होता है, प्रोटीन का होता है, है ना। लेकिन अगर आप बात करते हो बैक्टीरिया की, सेल वॉल होते हैं तो बैक्टीरियल जितने भी डिजीज होते हैं एंटीबायोटिक से दो दिन में ठीक हो जाते हैं। गौर किया आपने? वायरल जो होता है वो लंबे समय तक जाता है। रीजन है कि इसमें आपके शरीर को खुद से इम्यूनाइज होना पड़ेगा। यहां देखिए, मूली में तीखापन किससे होता है, खीरे में कड़ुआहट किससे होती है, मिर्च में परपराहट किससे होती है, हल्दी का पीला रंग किससे होता है। हल्दी का पीला रंग अभी हम लोगों ने पढ़ा था थोड़ी देर पहले ही, कुरक्यूमिन। क्या पढ़ा था हमने उन्हें? करक्यूमिन, करक्यूमिन या कुरक्यूमिन बोलते हैं, यहां हिंदी में कुर लिखा हुआ है, वैसे इंग्लिश में लोग करक्यूमिन पढ़ते हैं। करक्यूमिन आपको पता है, यानी डी का थ्री पता है, एक ही ऑप्शन आपके पास में, that is option number D, है ना। तो ध्यान रखें कुछ चीजें ऐसे ही सही हो जाती हैं। अगर आप रेडिश की बात करोगे तो ये याद रख लेना कि मूली का तीखापन आइसोसाइनेट के कारण होता है। बहुत फेमस क्वेश्चन है आपका कि मूली का तीखापन किससे होता है, आइसोसाइनाइड से होता है, आइसोसाइनेट से होता है। अगर कुकुम्बर की बात करूं देखो कुकू यहां भी है, कुकू यहां भी है, तो बिटासिन क्या है, कुक्कू बिटासिन की बात करो, कुकुर बिटासिन की बात करोगे तो क्या हो जाएगा, बिटरनेस ऑफ क्यूकुम्बर हो जाएगा। चिली की बात बची तो आप बोल देते हो कैप्साजिन, कैप्सासिन। नेक्स्ट पे चलते हैं, डी ऑप्शन करेक्ट था। कह रहे हैं कुछ समुद्री जंतु ऐसे होते हैं या कीड़े ऐसे होते हैं जो रात में अंधेरे में चमकते हैं, है ना। जुगनू की बात कर लीजिए, जेलीफिश की बात कर लीजिए, बहुत सारी और भी मछलियां होती हैं समुद्र के अंदर, या कुछ आ, आ, कुछ ऐसे भी होते हैं जो सेप्रोफाइट्स होते हैं और वो भी चमकते रहते हैं समुद्र के अंदर, है ना। कोरल रीफ्स के आसपास पाए जाते हैं और चमकते रहते हैं, अलग से प्रकाश देते रहते हैं। रीजन बताएं, रीजन बताएं क्या है। पहला बता रहे हैं बायोल्यूमिनेसेंस, तो नाम में ही आपको आइडिया लग गया होगा, बायोफोटोसिंथेसिस, फिर बायोमेल्टिंग और दैट इज बायोस्ट्रिंग। सही जवाब इसमें क्या होता है, ल्यूमिनेसेंस। ल्यूमिनेसेंस का मतलब हो जाता है, ल्यूमिनेसेंस का मतलब क्या हो जाता है, चमक। बायो मतलब क्या हो, जैविक। तो जैविक चमक इसका सही एग्जांपल था। जैविक चमक किसका है, बायो ल्यूमिनेसेंस, ल्यूमिनेस का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है।
एक चीज इसमें और देख लीजिएगा, ल्यूसीफेरिन, ल्यूसीफेरिन ये एग्जाम में आपके एक बार पूछा गया है, किसी छोटे एग्जाम का ही है, प्रीवियस ईयर में दिख रहा था। तो ल्यूसीफेरिन जो होता है ना, यही वो रीजन होता है जो चमकाता है। ल्यूसीफेरिन होना जरूरी है। ल्यूसीफेरेज होता है जो एंजाइम होता है, ल्यूसीफेरिन का निर्माण कराता है, और इसमें जैसे ही ऑक्सीजन जुड़ता है तुरंत ही लाइट जनरेट हो जाती है। जैसे हम लोगों में क्या होता है, ऊष्मा के रूप में एटीपी जनरेट होती है, ऐसे इन लोगों में क्या होता है, लाइट जनरेट होती है। समझ रहे हैं आप बात को, ध्यान रखें। लूसी, लूसी मूवी याद है, तो luciferin, luciferin is the reason जो ऑक्सीडाइज होकर के लाइट जनरेट करता है। यहां देखते हैं निम्नलिखित युग में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, which of the following match is incorrect. पहला बता रहे हैं मानव शरीर के ताप का नियंत्रण, क्या टेम्परेचर बैलेंस है ना। टेम्परेचर बैलेंस की आप बात करेंगे, ताप की बात करेंगे, एक चीज और ध्यान रखना, ताप का मतलब होता है पायरेट, तो इसीलिए हम ऐसी दवाओं को जो ताप कम करें उसको बोलते हैं एंटीपायरेटिक्स, याद रखें इसे। तो पैरासिटामोल क्या है, एक एंटीपायरेटिक है, दर्द निवारक एनाल्जेसिक, समझ रहे हैं आप बात को। फिर आता है एंटीबायोटिक, ऐसे करके सारे नाम याद रखें, समझे रहे उसको। मानव शरीर के ताप का नियंत्रण, भूख, प्यास, ताप, भावनाएं, पूरे शरीर का क्रियान्वय, जैविक संचयन, संकलन, सारी चीजें कौन करता है, हाइपोथैलेमस करता है। रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण तो आपको पता है किडनी करता है। किडनी है ऐसा जो रीअब्जॉर्प्शन, पुनर्अवशोषण कर लेता है। किस हार्मोन की सहायता से करता है, आप बताते हो वेसोप्रेसिन। किसकी वजह से, vasopressin, ADH, anti diuretic hormone, कहां स्रावित होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से। कुल रक्त का प्लाज्मा का प्रतिशत पैंसठ है। प्लाज्मा कितना परसेंट है, पैंसठ बता रहे हैं। रक्त में श्वेत रक्त कणिकाओं की अधिकता अगर हो जाए, डब्ल्यूबीसी बढ़ जाए, तो उसको हम लोग leukaemia, that is blood cancer बोल देते हैं। वेरी गुड राहुल जी, सही बात है, सही बात है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हुआ, दैट इज 55% होता है प्लाज्मा, 45% क्या होते हैं, कॉर्पसल्स होते हैं, जिसमें ग्रेनुलाइट और एग्रेनुलाइट हो जाते हैं। तो यहां बात करेंगे तो और बाकी सब सही है, बस सी वाला गलत हो जाता है कि पैंसठ नहीं होता, पचपन होता है, पचपन पैंतालीस यानी फिफ्टी फाइव फोर्टी फाइव का रेशियो होता है। क्लियर हो गया बात? सर पेड़ के पत्तों की सरसराहट में डेसिबल होता है, बिल्कुल सही बात है मोहम्मद आरिफ जी, बिल्कुल होता है। तो पेड़ के पत्तों की सरसराहट में आपको अगर बता दें कि जब आप डेसिबल की बात करते हो, ध्वनि तीव्रता की बात करते हैं, तो ध्वनि तीव्रता का मतलब ये नहीं होता कि जीरो डेसिबल मिलेगा। Zero decibel, bel is the unit, deci मतलब उसका दसवां भाग, डेसी मतलब क्या होता है, दसवां भाग। तो दसवां भाग बेल का है क्या, जीरो डेसिबल। अब लेकिन जीरो डेसिबल जैसी कोई चीज नहीं होती, क्योंकि हम इंटेंसिटी स्केल पर ही ट्वेंटी के साथ में रेशियो लेते हैं। इंटेंसिटी यानी आई की वैल्यू क्या लेते हैं, ट्वेंटी लेते हैं लॉगरिथमिक स्केल पे।
ठीक है, लघुगणकीय अनुपात लेते हैं ट्वेंटी का, तो ध्यान रखें ट्वेंटी आपका बेसिस है, तो पत्तों के सर यानी ट्वेंटी के नीचे आपके कान बजने लगेंगे, वो प्रेशर आपको बन नहीं पाएगा। कहते नहीं सन्नाटा खा रहा था, है ना, चीखता सन्नाटा, तो चीखता सन्नाटा, भाई सन्नाटा है या चीख रहा है, पहले कंफर्म इसी में हो जाओ। तो चीख इसीलिए रहा होता है क्योंकि कान बजने लगते हैं, सरसराहट कान में आने लगती है। ध्यान रखें बीस से कम नहीं होता, तो याद रखें कि पच्चीस से तीस के, पच्चीस से पैंतीस के बीच में, ऑलमोस्ट थर्टी से हम लोग स्टार्ट करते हैं, थर्टी से स्टार्ट करते हैं और पच्चीस से पैंतीस के बीच में आपको सरसराहट वाली ध्वनियां या जितने भी आपको ध्वनियां होंगी मधुर वाले संगीत में जो पर्यावरण संबंधी ध्वनियां होती हैं वो सारी आपको यहीं मिलेंगी, नेचुरल जो इतने भी साउंड्स होंगे। आम बातचीत की भाषा का की बात करेंगे तो पैंतीस से पैंतालीस के बीच में आप आ जाएंगे। अगर आप बात करेंगे कि माइक या फिर जिसपे आपको अवरोध ना हो, दिक्कत ना हो, तो आप पचपन तक आ जाएंगे। भारतीय गवर्नमेंट गाइडलाइन के अनुसार भी बताया गया है कि पचपन मैक्सिमम लिमिट है ध्वनि का, इसी पे लाउड स्पीकर चले। पैंतालीस जो है ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्धारित किया गया है कि इस, इससे बाद में दिक्कत हो सकती है, पैंतालीस से कम पे ही रखें, यानी स्वस्थ स्तर जो माना गया, क्या नाम माना गया, पैंतालीस। अस्सी के बाद में विकार शुरू हो जाता है, नब्बे के बाद बर्दाश्त की सीमा खत्म हो जाती है, गुस्सा उस्सा लाना सब शुरू हो जाता है, ठीक है। और ये तो हो गई स्वर की, और दूसरी हो गई अनवांटेड की बात हो गई। अनवांटेड, अनवांटेड जो ध्वनि होता है उसको हम लोग बोलते हैं नॉइस। नॉइस मतलब क्या होता है, शोर। क्या है ये, शोर है। और जब भी शोर की आप बात कर लेते हैं तो शोर क्या अनवांटेड है, इसका मतलब आपको बात करनी, बगल वाला बोल रहा है, डिस्टर्बेंस हो रहा है, है ना। तो डिस्टर्बेंस तब तक नहीं होगा जब तक आप पैंतालीस के अंदर बगल वाला रहेगा, पैंतालीस से ऊपर होगा दिक्कत हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हमें लगता है कि आप लोग को काफी मजा आया होगा, काफी बेहतरीन तरीके से आपने कुछ सीख, सीखा भी होगा। नेक्स्ट डे में हम लोग मॉक थ्री लेंगे और मॉक थ्री में और भी बेहतरीन प्रश्नों के साथ में फिर से उपस्थित होंगे। और आप लोग अपने डाउट्स जितने भी हों, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो आपको लगे कि हमें नहीं समझ में आते, आप कमेंट सेक्शन में डालें। अगर आपको कोई और कंटेंट अगर आपको डिस्कस कराने का मन करता है कि सर ये क्वेश्चन हमको समझ में नहीं आते, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, X double A M B U double D Y, आपको लिंक भेज दिया जाएगा कमेंट सेक्शन में, देख लीजिएगा अभी। इसको ज्वाइन करें, इसमें डिस्कशन ग्रुप में जाएं, अपने सवालों को उसमें डालें, ठीक है। उसमें अपने सारे जितने भी क्वेश्चन आपके होते हैं, डाउट्स होते हैं, पूछें। आपने प्रारूप बताएं कि सर हमारा एग्जाम ओरिएंटेशन किस तरफ है, ये सारी चीजें आप बताएं, हम लोग आपको बेहतरीन दिशा निर्धारण देने की कोशिश करेंगे, बेहतर से बेहतर कंटेंट भी देने की कोशिश करते हैं। आई होप कल हम लोग फिर से मिलेंगे और मुस्कुराते हुए मिलेंगे, अच्छे प्रश्नों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। All the best, bye bye.